So welcome students, welcome to GYAN WISDOM। ये हमारा थर्ड पार्ट है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिस्ट का, ठीक है, जिसमें मैं जनरली 10-10 करके क्वेश्चन आपको दे रहा हूँ। 10 क्वेश्चन बहुत ही आसान होगा आपको पढ़ने के लिए भी। 10 क्वेश्चन आपको सिर्फ देखने हैं। 10 क्वेश्चन फर्स्ट पार्ट से, 10 क्वेश्चन सेकंड पार्ट से, मैंने 4 पार्ट मैंने कर दिया है, टोटल 40 क्वेश्चन, जिसमें से मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट करके बता दिया है। तो मोटा मोटी देखा जाए तो 25 क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसको करने के लिए मैं आपको जरूर सजेस्ट करूंगा, और यही 25 क्वेश्चन आपको अप टू 90 मार्क्स उठा सकते हैं class 11 ACCOUNTANCY में, ठीक है। सो आप जरूर इसको देखना, इतना आप कर लोगे तो आपके लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होगा। ओके, इस वीडियो का आपको फ्री नोट्स भी अवेलेबल मिलेगा, कैसे मिलेगा मैं आपको लास्ट में समझाऊंगा, ठीक है। इससे पहले मैं आपको बता दूं, फर्स्ट दो पार्ट आ चुका है। तो फर्स्ट दो पार्ट जैसे कि ये सब जो है 1 से लेकर 11 तक क्वेश्चन मैंने फर्स्ट पार्ट में दे दिया था, और 23 तक आई थिंक सेकंड पार्ट में दे दिया था। ओके, सो आज की बात हम करेंगे थर्ड पार्ट का। थर्ड पार्ट में कैसे क्या करना है आपको समझाते, समझाते भी चलते हैं। वीडियो को स्किप करके नहीं देखना है, पूरा शुरू से अंत तक देखना है, क्योंकि मैं यहाँ पर आपको यही बताते चलूँगा कि कौन क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन से क्वेश्चन कम इंपॉर्टेंट है, जो आपको आप टिक लगा के रख सकते हो, आप अपने दिमाग में मार्क लगा लो, ठीक है। जब आप स्क्रीनशॉट लेते हो, ठीक है, तो वहाँ पे आपको ये सब चीज़ मिल जाएंगे। अगर आप हमारे ग्रुप को ज्वाइन करो तो इन सारे के लिस्ट भी आपको अल्टीमेटली मिल ही जाना है, ठीक है। चलो, सबसे पहला क्वेश्चन है आपके पास में एक्सप्लेन, ठीक है, error of principle, error of omission, error of commission. Basically errors कितने टाइप के होते हैं, क्वेश्चन ऐसे बन सकता है, what are the types of errors, ठीक है, एंड, uh, एक्सप्लेन देम, ऐसे पूछ सकता है। इतना बहुत लंबा क्वेश्चन हो जाता है, AHSEC पूछने से रहा है ऐसा क्वेश्चन, ठीक है, नहीं पूछेगा, फुल चांस है, क्योंकि उनके पास में 8 मार्क का क्वेश्चन पूछने के लिए और भी दूसरे टॉपिक रहते हैं। तो आपसे बस ये शॉर्ट में पूछा जा सकता है कि एरर ऑफ प्रिंसिपल किसे कहते हैं, एरर ऑफ कमीशन क्या है, एरर ऑफ ओमिशन क्या है, एरर ऑफ कास्टिंग क्या होता है, एक ऐसा पॉइंट करके पूछ सकता है, ठीक है, पर्टिकुलरली 2 मार्क के लिए। ओके, एरर्स इसी पॉइंट को ऐसे पूछ सकता है, what are the errors can not be disclosed by trial balance, same question, यही क्वेश्चन पॉइंट वही है, 17-19 में दिया गया है, यही सब एरर थे जो कि क्या है, can not be, uh, disclosed in trial balance. Okay, next, next आपके पास में what are the causes of errors, क्या क्या कारण है इन एरर्स को, मतलब ऐसे एरर्स को होने का कारण क्या क्या है। Okay, then, uh, which may cause disagreement in trial balance, ठीक है, तो ये हो सकता है, बट ये उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है जितना इंपॉर्टेंट ऊपर वाला है, ठीक है। तो मैं कहूँगा कि ये जो है आपको जरूर करना है, मतलब 3 स्टार क्वेश्चन हो गया, ठीक है। 25 में आप चाहो तो इग्नोर भी कर सकते हो, बेसिकली यही वाला क्वेश्चन है जो 3 स्टार मैंने बोला है। ओके, नेक्स्ट ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेगा। इस पॉइंट से इतना कर लिया तो अगर आप अगर डिप्रिसिएशन का प्रैक्टिकल नहीं भी करते हो ना, तो भी आपके एग्जाम में जो गिरेगा इसके आसपास से ही गिर जाएगा। व्हाट इज डिप्रिसिएशन, 1 से 2 मार्क के लिए पड़ता है, ठीक है, इतना आपको करना है। क्या होता है, decrease in the value of asset simply, ठीक है, ठीक है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं बट मैंने शॉर्ट में बताया। व्हाट आर द ऑब्जेक्टिव्स, इसके ऑब्जेक्टिव क्या है या फिर कॉजेज। देखो ऑब्जेक्टिव और कॉजेज दो अलग अलग होंगे। ओके, ऑब्जेक्टिव और कॉजेज दो अलग अलग होंगे। मैंने आंसर में इस तरह से बना दिया है कि दोनों आपको एक जैसा ही दिखेगा, हाँ, मतलब दोनों का आंसर मोटा मोटी एक ही होगा। ओके, अगर एग्जाम में कभी ऐसा हो जाए कि write two objectives and causes ऐसा हो गया, तो मैंने उस पॉइंट को थोड़ा सा डिस्क्रिमिनेट भी कर दिया, तो आपको लिखने में बन जाएगा। पॉइंट सेम है, लिखने का तरीका अलग हो गया, ठीक है, जस्ट पॉइंट वाइज है, अब लंबा मैंने एक्सप्लेन भी नहीं किया है। ओके, प्रोवाइडिंग डिप्रिसिएशन, या फिर इसी को ऐसे पूछ सकता है why depreciation, uh, why depreciation is provided for, क्यों आप डिप्रिसिएशन प्रोवाइड करते हो। What are the different methods, methods total छः या सात हो, अ, सात या आठ हो सकते हैं आपके बुक, बुक ऑफ, अ, आपके अकाउंट्स के बुक से, बट आपको दो अच्छा से करना है, वो कौन कौन है यहाँ पर आप देख सकते हो, स्ट्रेट लाइन और रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड, ठीक है। स्ट्रेट लाइन का तीन अलग अलग नाम होता है, किसी को और पता है तो नीचे फटक से कमेंट कर दो। रिटर्न डाउन का भी तीन अलग अलग नाम है, पता है तो नीचे फटक से कमेंट कर दो। देखो कमेंट करने से आप देखोगे बड़े बड़े जो टीचर्स होते हैं वो बोलते रहते हैं कमेंट किया करो। कमेंट करने से ये फायदा नहीं है कि मतलब मेरे को कुछ नहीं मिलने वाला, एक रुपया नहीं मिलने वाला उससे, ठीक है। फायदा ये होता है कि आप जितने बार उस चीज़ को रिमेमोराइज करोगे, याद करोगे, उतना बार आपको वो चीज़ क्या होगा आपके दिमाग में बैठते रहेगा, समझे ना। अगर लिखना है तो लिख सकते हो, नहीं लिखते हो तो दिमाग में याद कर सकते हो, बट अगर हो सके तो कमेंट भी कर दो, क्या जाता है आपका ना। Okay, write the meaning of bad डेप्ट, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगेन रहेगा कि बैड डेप्ट क्या होता है और डाउटफुल डेप्ट क्या होता है। Okay, next provisions and reserves. तो पहले जो है, uh, पहले वाले जो नोट्स थे उसमें सिर्फ मैंने रिजर्व का साथ बात किया था, इस बार प्रोविजन को भी ऐड कर दिया, ठीक है। सो प्रोविजन और रिजर्व क्या है देख लो, जस्ट एक एक लाइन का मीनिंग ही देखना है। What are its various types, मतलब टाइप्स ऑफ प्रोविजन क्या होते हैं और टाइप्स ऑफ रिजर्व क्या होते हैं, या फिर टाइप पूछे या फिर एग्जाम में एग्जाम्पल पूछे, आंसर आप सेम ही चिपकाओगे। ओके, तो मैंने इस तरह से आंसर दिया है कि टाइप या फिर एग्जाम्पल बात एक ही है, ठीक है। अगर आप अगर स्किप करके सिर्फ वीडियो देखोगे तो ये सब बात समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैं बोलता हूँ कि पूरा वीडियो शुरू से अंत तक देखा करो। अब जैसे ही आपने प्रोविजन और रिजर्व का मीनिंग पढ़ लिया, टाइप्स पढ़ लिया, डिफरेंस अपने आप ही आपका हो जाना है। कितने मार्क के लिए डिफरेंस करना है तो सर ज़्यादा मार्क के लिए मत करना, जस्ट दो से तीन मार्क के ही कर लो, काफ़ी है ना, दो से तीन मार्क के लिए आपके यहाँ पे काफ़ी। Next again most important question BRS से, ठीक है। बीआरएस बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट से आपके एग्जाम में आठ मार्क का या छः मार्क का एक प्रैक्टिकल तो आता ही है, और नहीं तो थ्योरी पूछ सकता है। थ्योरी कैसा रहेगा देखो, व्हाट इज बीआरएस, है ना, बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट क्या होता है ये पूछ सकता है। हु प्रिपेयर, कौन बनाता है। अब ये क्वेश्चन एक मार्क के क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था हाँ एग्जाम में, तो बीआरएस कौन बनाता है, तो बीआरएस बाबू बैंक कस्टमर बनाता है। कौन बनाता है? बैंक के कस्टमर, बैंक नहीं बनाता है, कौन बनाता है? बैंक कस्टमर। तो एग्जाम में लोग गलत किए थे ये वाला। Okay, what are the advantages, कम से कम तीन से चार पॉइंट एडवांटेजेस के देखना है। और difference between, what are the different differences which cause, मतलब what are the different type of transactions, हाँ, which cause या विच क्रिएट्स, ठीक है, which cause और which creates difference between cash book and passbook. तो ऐसे बोलो कि what are the transactions which causes differences between cash book and passbook. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, ठीक है, ये वाला पार्ट तो ये आपको जरूर देखना है। तो व्हाट इज बीआरएस, ठीक है, एडवांटेज ऑफ बीआरएस और क्या क्या कारण है। कारण कम से कम पांच पढ़ना, क्योंकि ये आपके एग्जाम में असल में कारण क्या होता है मैं आपको बता रहा हूँ, ये सब वही ट्रांजेक्शन्स होते हैं जो आपने बीआरएस के प्रैक्टिकल में किया है, ठीक है। जैसे cheque, cheque deposited but not cleared by bank, ये डिफरेंस कर सकता है। Okay, cheque issued but not presented for payment, इस तरह से चीज सब, ठीक है। और भी बहुत सारी चीजें होंगे, आप लोगों को अगर आपने पढ़ा है तो इसको आपको याद जरूर आ रहा होगा। ओके, Difference between BRS and bank statement, हाँ, सो ये आपको इन दोनों का डिफरेंस देख लेना है। ये कॉजेज था और ये डिफरेंस है, ओके, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। देन है यहाँ पर, अ, ट्रेड बिल और एकोमोडेशन ऑफ बिल, ये आपको, अ, बिल ऑफ एक्सचेंज से पूछा जाता है, ओके, सो ये आप देख के रखना, कम इंपॉर्टेंट है बट देख के रखना, ओके। नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट बीओई और, अ, पीएन मतलब प्रोमिसरी नोट, मतलब बिल ऑफ एक्सचेंज और प्रोमिसरी नोट देख लो कितने बार पूछे गए हैं, तो इसलिए आप जरूर करना, ठीक है। डिफरेंस बिटवीन चेक और बिल ऑफ एक्सचेंज, अच्छा ये सब क्वेश्चन ऑलरेडी आपको किसको करना जरूरी है, बिल ऑफ एक्सचेंज वाले पार्ट से। जितने लोगों का बैंकिंग है ना, जितने लोगों का क्या है बैंकिंग है, आप तो बाबू इसको जरूर पढ़ना अच्छा से। क्यों पढ़ना अच्छा से? क्योंकि आपका बैंकिंग में भी ये सब पॉइंट कॉमन गिरेगा, ठीक है। 11 में ना हो तो 12 में गिर जाएगा, बट गिरेगा जरूर, ओके। सो इसीलिए आप इसको जरूर देख के रखना। एक महीने बाद में जैसे आप 12 में जाओगे आपको ये सब चीज़ पढ़ना ही पड़ेगा, तो इसलिए अभी से अच्छे से पढ़ लो, ओके। देन देखो डिफरेंस बिटवीन प्रोमिसरी नोट और चेक, अगेन आपको ये सब 12 के सिलेबस आपको मिलने वाले हैं, ओके। देन, uh, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में, uh, what is bill of exchange, bill of exchange क्या होता है, यही ऊपर वाले पॉइंट के ऊपर, ठीक है। मेंशन इट्स फीचर्स, फीचर्स क्या है, okay. Meaning of drawer, drawee, acceptor, payee, तो ये जो चीज़ है ड्रॉवर, ड्रॉई, एक्सेप्टर, पेई, ये तीन पार्टी जो होते हैं ना, ड्रॉवर, ड्रॉई और पेई, इसी में एक्सेप्टर को भी डाल दिया गया है। या फिर name three parties involve in BOE, तो बेसिकली यही लोग होते हैं ड्रॉवर, ड्रॉई और पेई, तो पेई होगा, एक्सेप्टर नहीं, payee, okay. Then endorser and endorsee कौन होता है, ठीक है। एंडोर्समेंट ऑफ बिल का मतलब क्या है, तो इन सभी पॉइंट्स को आप कर लेते हो तो इन सब क्वेश्चंस में आपको कॉमन मिलेंगे, ठीक है। बेसिकली ये सब में ऐसा नहीं है कि सभी के सभी 15, 16, 18, 19 सब में आ गए होंगे। जैसे ऐसे क्वेश्चन आ गया, what is bill of exchange, name the three parties involve in BOE, ये हो गया 16 में। अगला बार पूछ लिया what are the features of bill of exchange, कभी पूछ लिया, uh, explain the meaning of endorsement of bill, हाँ, हु इज एंडोर्सर एंडोर्सी, ये हो गया 19 में। तो इस तरह से क्वेश्चन पूछ सकते, इस तरह से मैंने मतलब बनाया है। तो आपको ये पॉइंट पूरा कवर अप करना है, ठीक है। ये नहीं सोचना है कि मैं सिर्फ पार्टिकुलर यही पढ़ के जाऊंगा, ये नहीं पढ़ूंगा, तो फिर गड़बड़ है। ऐसे पूरा करके जाओगे तो फिर एग्जाम में एक्स्ट्रा कुछ भी आ जाए, मैं गारंटी देता हूँ कि आपके एग्जाम में इससे कॉमन गिर ही जाना है, ठीक है। What do mean endorsement of bill and, uh, dishonour of bill, dishonour क्या होता है और किस रीजन के कारण डिसऑनर हो सकता है, कॉमन क्वेश्चन है, एकदम बैंकिंग में भी कॉमन रहेगा और यहाँ तो है ही कॉमन। इसलिए मैंने बोला था क्लास में, मैंने बताया था जब कराया था तो आप लोगों को, जितने जेएमएस क्लासेस वाले हैं जो लोग क्लास में कर रहे हैं, तो उनको मैंने बताया था कि ये चैप्टर अच्छा से करना है, क्योंकि ये सेम चैप्टर अगेन क्लास 12 में आपको मोटा मोटी 15 से 20 नंबर देकर चला जाता है, ठीक है। 15 से 20 नंबर कम नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट, डिसऑनर ऑफ चेक क्या होता है, ठीक है। डिसऑनर ऑफ बिल अलग होता है, डिसऑनर ऑफ चेक अलग होता है। अंडर व्हाट कंडीशन हो सकता है, हालांकि कम इंपॉर्टेंट है, सिंस ये बिल वाला आ चुका है तो मैंने इसको भी डाल दिया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में, ओके। और आपके आज के लिए आपका लास्ट क्वेश्चन होगा, what is accommodation of bill. Accommodation of bill क्या है, चेक क्या होता है, इसके पार्टीज कौन कौन है और features and advantages of cheque क्या है, ठीक है। सो ये सब चेक के बारे में, ये सब के सब चेक के बारे में, ये सिर्फ एकोमोडेशन ऑफ बिल मैंने एक छोटा सा डाल दिया। ये क्वेश्चन ऑलरेडी आपका, अ, चेक के बारे में जो है आपका आ चुका है, किसमें, अ, 16 में। अच्छा, फिर स्पेसिमेन ऑफ चेक एक होता है, ठीक है, specimen of cheque, specimen of promissory note, ये सब आपको, specimen of bill of exchange, ये सब आपके बुक में है बट एग्जाम में पूछा नहीं जाता है, हो सके तो देख लेना, वो भी जस्ट एक बार देख के रखना कैसा दिखता है, हाँ ऐसे तो याद ही रहेगा क्योंकि बैंकिंग में अगेन आपको अगले साल तो करना ही है, बात समझ आया ना। सो मैं ये सब एक्चुअली फ्यूचर के लिए भी बता रहा हूँ। अच्छा, अ, ओके, आपका ये क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ है, हाँ ये क्वेश्चन में थोड़ा सा और बचा हुआ है। हाउ मेनी टाइप्स ऑफ, अच्छा थर्टी फोर, थर्टी फोर लग गया है। How many types of cheque are there, cheque कितने तरह का होता है मॉडर्न बिजनेस वर्ल्ड में, एक्सप्लेन करो। तो बेसिकली चेक जो है आपका ओपन चेक, क्रॉस चेक, ठीक है ना, जेन क्रॉसिंग में भी दो तरह का होता है, जनरल क्रॉसिंग, स्पेशल क्रॉसिंग, इस तरह से आप बता दोगे, ठीक है। नोट्स में आपको सब कुछ मिल जाएंगे अच्छे तरह से, शॉर्ट शॉर्ट नोट्स हैं, okay. Then, uh, what is financial statement क्या होता है, इसके टाइप्स कितने हैं, ऑब्जेक्टिव्स कितने हैं, ऑब्जेक्टिव्स कम से कितने तरह के टाइप्स होते हैं, तो दो ही तरह के आपको मिलेंगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ना, एक पोजिशनल और आपका, uh, फाइनेंशियल में तो आपका वही प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट ये सब आएगा, और भी होते हैं जैसे कैश फ्लो स्टेटमेंट हो सकते हैं, और भी कुछ कुछ है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव्स बता दोगे कम से कम 3 से 4। Who are the users of financial statement, again ये आंसर वही रहेंगे जो ऊपर में अपने यूजर्स ऑफ अकाउंटिंग वाले देखे थे, ओके। लास्ट क्वेश्चन है आज के लिए आपका, what is trading account, why is it prepared, क्यों बनाया जाता है, ट्रेडिंग अकाउंट क्यों बनाया जाता है, ट्रेडिंग अकाउंट बनाया जाता है ग्रॉस प्रॉफिट को जानने के लिए, ठीक है। ये एक आंसर है सिर्फ फाइनल एक मार्क के लिए, लेकिन अगर पूछे व्हाट आर द ऑब्जेक्टिव्स पूछे तो इसको और भी मिलेंगे। तो नोट्स में मैंने आपको क्या किया, ऑब्जेक्टिव भी भर दिया। What is PL account, why it is prepared, PL account जब आप बनाते हो तो क्या बनता है, यहाँ पे बनता है आपको नेट प्रॉफिट मिलता है, ओके। सो ये सब एक एक मार्क का क्वेश्चन हो सकता है, बहुत बार रिपीट हो चुका है इसलिए रिपीटेड दे दिया है। और, अ, अगर आपसे पूछेगा what are the objectives of preparing trading account, what are the objectives of preparing PL account, तो उस केस में आपको कम से कम 3 पॉइंट पढ़ना है। तो एक पॉइंट तो ये और ये तो आपका रह ही जाएगा इन दोनों एक एक करके, और बाकी दो दो जो आपको नोट्स में अवेलेबल मिल ही जाएंगे, ओके। ओके, अब आप आते हैं लास्ट की बात पे कि आपको नोट्स कैसे अवेल करना है, ठीक है, नोट्स आपको कैसे मिलेगा, कहाँ से मिलेगा। तो सबसे पहले देखो कुछ रूल्स है जो मैं आपको समझा देता हूँ। आपको करना होगा सबसे पहले हमारा व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन, ठीक है, फ्री में ज्वाइन कर सकते हो, कोई पैसा तो नहीं देना आपको, ओके। देन आपको करना है, उसी पे आपको मिलेगा एक टीचमिंट का जो है हमारे ग्रुप का क्लास का, मतलब क्लास का जो है लिंक आपको मिल जाएगा, उसको आपको कर लेना है ज्वाइन, ठीक है। फ्री है बिल्कुल, कोई आपको पैसा वैसा वहाँ पे नहीं करना होता है। उसके बाद में अच्छा, कुछ लोगों ने क्लास 11 का मेरे से नोट्स भी लिया है, तो आप लोग जो हो मुझे कॉन्टेक्ट करो, ठीक है। आपको, अ, टीचमिंट वाला जो ग्रुप है वो आपको ज्वाइन करना है, मस्ट ज्वाइन करना है, ठीक है, क्योंकि आपने पे किया है पहले वाले, ये अभी जो भी दे रहा हूँ तो मैं फ्री में दे रहा हूँ ना, प्लस आपको जो अपडेटेड नोट्स भी आपको मिल जाएगा, ठीक है, जो अभी अपडेट हुआ वो भी आपको मिल जाएगा। इस साल बहुत लोग लिए हैं स्टार्टिंग में 11 वाले, तो अगर आप ले, अगर आपने लिया है तो जरूर मुझे कॉन्टैक्ट कर लेना, ओके। यहाँ पे आपको मिल जाते हैं फ्री नोट्स। और एक बात बता देता हूँ, ग्रुप को लीव मत करना, जैसे ही आप ग्रुप लीव करोगे व्हाट्सएप ग्रुप टीचमिंट ग्रुप से अल्टीमेटली आपको वहाँ से कैंसिल कर दिया जाएगा, ठीक है। और दोबारा एक बार जैसे आप निकल जाते हो दोबारा आपको कभी भी एंट्री नहीं मिलेगा, ओके। ग्रुप भले ही आप ज्वाइन भी कर लेते हो, टीचमिंट में एक्सेप्ट नहीं होगा, क्योंकि वो वन टाइम ही मैं एक्सेप्ट करने का मैंने लगा के रखा है। मतलब एक बार आपने एंट्री लिया, एक बार लीव करने के बाद एक्स्ट्रा आप फिर से दोबारा मैं आपको एंट्री नहीं देने वाला हूँ, ओके, क्योंकि ये फ्री में है, हाँ, आपने मुझे कुछ पे नहीं किया, ओके। नेक्स्ट, अब वहाँ पे आपको रहने से क्या क्या बेनिफिट, एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेंगे, पहले के दो वीडियो में मैंने बता दिया है, फिर भी मैं बताता हूँ आपको बहुत सारे चीज़ एक्स्ट्रा मिलेंगे। और क्लास 12 में ये क्लास जो है, जो इस ग्रुप में आप ज्वाइन हो गए, आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहेंगे। ओके, वहाँ पे आपको कुछ कुछ लाइव क्लास मिलेंगे, फ्री क्लासेस मिलेंगे, कुछ कुछ पेड क्लासेस भी वहाँ पे अवेलेबल होंगे। ओके, देन बहुत सारे आपको फ़ायदा वाली चीज़ें मिलने वाला है क्लास 12 के लिए। मतलब इस बार जिन्होंने क्लास 12 के लिए था उनको बहुत, मतलब मोटा मोटी समझ लो 2 से 3 हज़ार रुपये का एक्स्ट्रा बेनिफिट उनको मिला है। जो पेड कोर्स में था सब उनको अवेलेबल फ्री में मिल गया। ओके, सो आप आराम से ग्रुप को ज्वाइन कर लो और नीचे कमेंट कर देना कैसा लगा वीडियो, अगला पार्ट कब चाहिए वही बता देना। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कम से कम 5 से 10 लोगों के साथ में जरूर शेयर किया करो।